अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ साबूदाने की खिचड़ी की रेसिपी। तो चलिए देखते हैं कि इसमें हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ पर मैंने लिया है एक कप भर के साबूदाना। इसको मैंने रात में भिगो ली थी और इसको आपको जहाँ तक आपने साबूदाना लिया है वहाँ तक आपको पानी रखना है इस तरीके से। अब मैंने यहाँ पे लिया है एक आलू। एक बड़ी साइज़ का आलू अगर आप ले लेंगे तो ये इतने एक कप भर के साबूदाने के लिए इनफ होगा। आधी प्याज मैंने ली है चॉप की हुई, एक चमचा ज़ीरा, दो हरी मिर्चें और आधा कप शेंगदाने। अगर आप मुट्ठी से लेंगे तो दो मुट्ठी इस तरीके से आपको ले लेनी है। अगर आप कप से लेंगे तो आधा कप आपको शेंगदाने लेना है। यहाँ पर मैंने सिर्फ दो चीज़ों की प्रिपरेशन करके रखी है, एक छोले भून के रखे हैं और एक साबूदाने भिगो कर रखा है। मैंने आलू को बॉईल नहीं किया है। तो चलिए हम बिना आलू उबाले किस तरीके से साबूदाने खिचड़ी झटपट बना सकते हैं, मैं उसकी आपको रेसिपी बताती हूँ। एक पैन लिया है मैंने, उसमें मैंने डाल दिया है तेल। आधा चमचा तेल यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ मैं इसमें। इसमें मैं डाल दूँगी आलू। आलूओं को मैंने इस तरीके से कट किया है यहाँ पे। ये अगर इसी तरीके से प्रॉपरली कट रहेंगे तो हम इन्हें बिना उबाले भी यूज़ कर सकते हैं। इसकी वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर पोहे के वीडियो में अवेलेबल है, आप जाकर उसे देख सकते हैं। इसको मैंने स्प्रेड कर देना है इस तरीके से पूरे पैन पर। और जब तक यहाँ पर हमारे आलू कुक होते हैं, मैं इस एक मिक्सर ग्राइंडर लूँगी और उसमें ऐड कर दूँगी छोले। ऐसा करने से हम टाइम बहुत ज़्यादा सेव कर पाएंगे। यहाँ पर आलू कुक हो रहे हैं, यहाँ पर हम छोले ग्राइंड कर लेंगे और इसको मैंने एक दरदरा सा पीस लिया है। अब मैं यहाँ पर ले लूँगी साबूदाना और साबूदाने में इस छोले को जिसको मैंने दरदरा पीस लिया है इसको मैं मिक्स कर दूँगी और इसको हाथों से बिल्कुल हल्का हल्का सा मिक्स कर देना है। ये देखिए, ये मैंने यहाँ पर इसको मिक्स कर ली हूँ और उधर हमारे आलू भी कुक हो चुके होंगे। चलिए देखते हैं उनको। ये देखिए, ये कुक हो गए हैं। इसको जस्ट एक स्टर कर देना है ताकि उनकी साइड्स थोड़ी सी चेंज हो जाए और वो दूसरी साइड से भी अच्छी तरीके से कुक हो जाए। यहाँ पर आलू कुक हो चुके हैं। अब मैं इनको निकाल लूँगी और सेम पैन में जो तेल बचा हुआ है उसी में मैं ऐड कर दूँगी ज़ीरा। ज़ीरा एक बार थोड़ा सा कड़कड़ाने जैसा हो जाए तो अब हम उसमें डाल देंगे प्याज, हरी मिर्चें उसके बाद हमको हरी मिर्ची डालने के बाद इसको एक से दो मिनट के लिए पका लेना है और बस उसके बाद हमें एक से दो मिनट बाद हमें डाल देने हैं आलू। आलू फ्राई करने के टाइम जो थोड़े से वो हार्ड हो जाते हैं, प्याज के साथ उसको कुक कर लेने से वो दोबारा से सॉफ्ट हो जाएँगे और बिल्कुल बॉइल्ड पटेटोज़ जैसे लगते हैं, वैसा ही टेस्ट आएगा। अब एक से दो मिनट हम इन सबको एक साथ पका लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे नमक। यहाँ पर मैंने इंग्रेडिएंट्स में नमक इसलिए नहीं बताया क्योंकि अगर आप व्रत के लिए इस साबुदाना खिचड़ी को बनाने जा रहे हैं तो आप इसमें सेंधा नमक डाल सकते हैं और अगर आप नॉर्मल बनाने जा रहे हैं तो आप इसमें नॉर्मल आधा चमचा नमक ऐड कर सकते हैं। इसको कर देंगे मिक्स और अब हम इसमें ऐड कर देंगे साबूदाना और शेंगदाने का जो हमने मिक्सचर तैयार किया है वो। और इसको जस्ट मिक्स कर देना है एक बार और इसको कुक होने देना है लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए। उसके बाद दो से तीन मिनट कुक होने के बाद हमको इसको एक बार और मिक्स करना रहेगा एंड जस्ट बस हमारी साबूदाने खिचड़ी बनकर तैयार रहेगी। ये देखिए, ये काफ़ी कुक हो चुकी है। अभी एक मिनट हुआ है, एक मिनट मैं इसको और कुक करूँगी। ये देखिए, ये पूरी तरीके से रेडी हो गई है। Within two to three minutes ये रेडी हो गई है। मैं इसको सर्व कर लूँगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, साबुदाने खिचड़ी बनकर तैयार है। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को एक लाइक दीजिए और मुझे कमेंट्स में लिख कर बताइए कि आप और कौन सी रेसिपीज़ ऐसे सिंप्लीफाइड करके देखना पसंद करेंगे। Thank you.